जय हिंद दोस्तों, हम आपके लिए अग्निवीर का जो क्लर्क की भर्ती और जीडी की भर्ती आई थी, देखिए क्लर्क और जीडी के जो बुक्स है, बुक्स दिखाओ एक बार, बुक्स उठाओ। किसी भी आर्मी वाले बंदे से बात करो जो आर्मी की तैयारी करता है, क्लर्क क्या, तो उसके नाम पे एक ही बुक होती है, राम सिंह यादव की किताब। यही किताब आपकी जीडी में चलती है और यही किताब लगभग लगभग क्लर्क में चलती है। क्वेश्चन, ये वाली जो किताब मैं आपको कराने जा रहा हूँ ये क्लर्क की है, ठीक है। अगर अभी मैं क्लर्क की करा रहा हूँ, बाद में मैं जीडी का भी करा दूंगा, लेकिन जीडी वाले भी फोकस करें कि क्लर्क की किताब से ही मैथ्स निपटा लें, प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। पीछे बातें नहीं। अब बात यह है कि हम ये किताब निपटाने जा रहे हैं, इसमें क्वेश्चन है साढ़े तीन सौ और हर बंदा यही कहता है कि भाई, और देखिए क्लर्क वाला जो बंदा होता है तो उसका पूरा फोकस होता है आपका फिजिकल पे, वो ज़्यादा पढ़ाई वढ़ाई पे ध्यान नहीं देता है, उसका सीधा दौड़ना ये करना, क्योंकि फिजिकल भी बहुत खतरनाक होना चाहिए, तो वो बंदा अपने फिजिकल पे तैयारी करता है। अगर आपने उस तरीके को, और उसके बाद उसने उन्होंने पच्चीस क्वेश्चन इंग्लिश के डाल रखे हैं ना, फिर जीएस के डाल रखे हैं, मैथ्स के डाल रखे हैं, सारा सिलेबस डाल रखा है। तो इतने कम समय में, अब दो महीने में लेते हैं उनको, तो अब तो एक ही महीना बचा है, तो ऐसा नहीं कि दो महीने में इतना सिलेबस वो तैयार कर सकते हैं। तो आप ये कर सकते हैं कि मैथ्स को आसान भाषा में समझ सकते हैं कि आपको प्रॉब्लम भी ना हो और आपका मैथ्स का कोई क्वेश्चन भी ना छूटे और आपके लिए मैथ्स का कोई भी फार्मूला याद करने की आवश्यकता ना पड़े। तो आपको कंप्लीट सिलेबस बहुत ही आसान भाषा में मैं आपको कराने जा रहा हूँ, ठीक है। ये वाली किताब किताब आपके पास रहेगी, जो सीक्वेंस आपके किताब में रहेगा वही सीक्वेंस यहाँ पे क्वेश्चन का रहेगा, ठीक है। और मैं आपके लिए क्या करूँगा कि मैं पूरे कॉन्सेप्ट एक साथ नहीं पढ़ाऊंगा कि पता चले कि मैंने आपको परसेंटेज के कॉन्सेप्ट अलग पढ़ाए, प्रॉफिट लॉस के अलग पढ़ाए, कंपाउंड इंटरेस्ट, सिंपल इंटरेस्ट, मैं कोई कॉन्सेप्ट भी अलग से नहीं पढ़ाऊंगा और कोई फार्मूला भी नहीं कराऊंगा। लेकिन आपके क्वेश्चन जब साथ में आएगा तो क्वेश्चन के साथ में आपको चीज़ें समझा दूंगा कि ये कैसे कैसे वर्क कर रही हैं। और क्वेश्चन करने के दो तरीके समझाऊंगा कि पहले बिल्कुल ट्रेडिशनल होना चाहिए, बिल्कुल बेसिक वाला, उसको भी, और आप क्या सोच सकते थे उसको भी इस पर हम काम करने जा रहे हैं। जैसे जो पहला सवाल है, उन्होंने कहा है दो संख्याओं का जोड़ आठ है, यानी कि a plus B बराबर कितना दे रखा है, आठ दे रखा है, और उनका जोड़ उनके अंतर का चार गुना है। उनका जोड़ मतलब a plus B, उनका जोड़ उनके अंतर मतलब a minus B का कितने गुना है, चार गुना है। तो ये चार गुना सबसे चार से गुना हो जाए, चार गुना है, ठीक है। ये हो गया a, ये हो गया b, ये हो गया four A minus four B. ये a था, इधर का चार ए उठ के इधर आएगा तो माइनस का तीन ए, ये प्लस का बी ऑलरेडी था, इधर का माइनस का चार बी जाएगा तो इधर पे प्लस के चार बी, सही तो है यार, थ्री ए नहीं फोर ए है, ये कितना है फोर ए, ये प्लस का भी ऑलरेडी था, इधर का माइनस का चार बी इधर जाएगा तो प्लस के चार बी बराबर क्या हो जाएगा जीरो। ए और माइनस का चार ए, कितना बचेगा? माइनस के तीन ए, प्लस का बी और प्लस का चार बी, प्लस के पाँच बी बराबर जीरो। अब एक एक क्वेश्चन हमारी ये बन गई और एक एक क्वेश्चन हमारी ये बन गई। अब इन दोनों को सॉल्व करके हम ए और बी के मान निकाल लें, ए और बी को मान निकाल लें, फिर ए और बी के हम मान निकाल लेंगे। कैसे निकालेंगे उसको भी चलो देख लेते हैं। ए प्लस बी बराबर लिखा था आठ, तो हम इसको तीन से गुणा कर दें तो तीन ए प्लस तीन बी बराबर चौबीस बोल सकते हैं। और ये लिखा था माइनस के तीन ए प्लस के पाँच बी बराबर क्या? जीरो। क्या तीन ए से तीन कट जाएगा? तो पाँच बी और तीन बी आठ बी बराबर कितना हो जाएगा? चौबीस। तो बी बराबर कितना आ जाएगा? तीन। बी बराबर कितना आ जाएगा? तीन। और हमें पता था कि ए प्लस बी बराबर आठ है और ए का मान पता नहीं, बी का मान तीन आया है बराबर आठ, तो ए का मान कितना आया? पाँच। आप एक बात बताइए, क्या इतने छोटे क्वेश्चन करने के लिए इतनी बड़ी कैलकुलेशन करना जरूरी था? और यहाँ पर प्रॉब्लम क्रिएट क्या होगी, अगर आप कैलकुलेशन करोगे तो कहीं ना कहीं गलती हो जाएगी। जैसे मान लो आपको खाना बनाना आता है और मेरे को खाना बनाना नहीं आता है, तो मेरे से कभी गलती नहीं हो सकती। कभी भी नमक कम या ज़्यादा नहीं हो सकता। नमक कम या ज़्यादा तब होगा जब आप खाना बनाओगे। जब आपने खाना बनाया नहीं तो नमक कम या ज़्यादा होगा नहीं। क्लियर हुआ? इसीलिए मैं कह रहा हूं कि अगर आपने इतनी बड़ी कैलकुलेशन करी तो गलती होगी और कैलकुलेशन करोगे नहीं तो गलती होगी नहीं। तो इस क्वेश्चन को ऐसे ना करके हम कैसे समझ सकते हैं, और जो मैं अप्रोच समझाने जा रहा हूं उसी अप्रोच पे सारे क्वेश्चन सॉल्व कराऊंगा, ऐसे मैं नहीं कराऊंगा क्योंकि आपके लिए समय भी पाबंदी रखती है। पचास मिनट, पचास, पचास क्वेश्चन है ना, पचास क्वेश्चन और साठ मिनट है। एक घंटे में आपको पचास क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, जिसमें पच्चीस क्वेश्चन तो सिर्फ इंग्लिश के हैं। इंग्लिश को पढ़ने में भी समय लगेगा भाई, हम सिर्फ दौड़ने में फोकस किया, हमारी इंग्लिश इतनी मजबूत नहीं है कि हम फटाफट पढ़ेंगे और निपटा देंगे। समझ में आया? अगर हमारा सीबीएसई बोर्ड के या उस बोर्ड के होते तो हम भाई अग्नि इसमें नहीं आते, इस लाइन में नहीं आते, और इस लाइन में गए इसका मतलब हमारी अंग्रेजी महा खतरनाक है। समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है? तो भाई जब महा खतरनाक अंग्रेजी है तो उसको पढ़ने के लिए समय समय भी चाहिए, ठीक है। तो पच्चीस क्वेश्चन इंग्लिश के निपटाने हैं और मैथ्स कितने आ रहे हैं? दस, दस मैथ्स के निपटाने हैं, पच्चीस और दस पैंतीस हो गए, पंद्रह क्वेश्चन जीएस के होंगे, है ना, वो भी निपटाने हैं आपको। अब देखो इस क्वेश्चन को कैसे करना था। बात ये थी, क्वेश्चन कह रहा था कि दो संख्याओं का जोड़ कितना है? आठ। दो संख्याओं का जोड़ कितना है? दो संख्याओं का जोड़ आठ है, उनके अंतर, उनका जोड़ उनके अंतर का चार गुना। दो संख्या, ऑप्शन से देखना, दो संख्याओं का जोड़ आठ है, दो संख्याओं का जोड़ आठ है, दो संख्याओं का जोड़ आठ है और दो संख्याओं का जोड़ आठ है। उन्होंने कहा है उनका जोड़ मतलब आठ, उनके अंतर, अंतर कितना है? छह। अगर संख्या एक और सात है तो अंतर कितना है? क्या ये आठ छह का दो गुना है? नहीं है। योग कितना है? आठ, अंतर कितना है? चार।
योग कितना है? आठ, और अंतर कितना है? चार। सॉरी, चार गुना पूछा है। कितना पूछा है? चार गुना पूछा है। कितना पूछा है? चार गुना पूछा है। उनका योग कितना हुआ? आठ, और अंतर कितना हुआ? चार। क्या ये नंबर इसका चार गुना है? नहीं। जोड़ कितना हुआ? पांच और तीन आठ, और अंतर कितना हुआ? दो। क्या इनका जोड़ मतलब ए प्लस बी इनके अंतर मतलब ए माइनस बी का क्या चार गुना है? क्या यहां पर कैलकुलेशन आपने की? नहीं की। क्या कैलकुलेशन गलत होने की पॉसिबिलिटी है? नहीं है। तो आप इस पे प्रीफर करोगे कि दोनों एक क्वेश्चन बना के सॉल्व करोगे? इस पे प्रीफर करेंगे कि इस पे हमें फोकस करना है कि भैया उनका जोड़ मतलब ए प्लस बी उनके अंतर, अंतर कितना आएगा? दो। पांच और तीन का डिफरेंस कितना आएगा? दो। क्या इसका चार गुना है? हाँ चार गुना है, काम हो जाएगा। आगे बढ़े, नेक्स्ट दूसरे क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है यदि दो संख्याओं का योगफल बीस है, योगफल कितना है? बीस, और उनका गुणनफल चालीस है, तो इन संख्याओं के व्युत्क्रम का योगफल कितना होगा? दो संख्याओं का योगफल कितना है? बीस। योगफल क्या होता है? A plus B. A plus B कितना दे रखा है? बीस, और उनका गुणनफल मतलब चालीस। ए इंटू बी कितना दे रखा है? चालीस दे रखा है। इन संख्याओं का व्युत्क्रम क्या होता है? व्युत्क्रम होता है उल्टा। ए का उल्टा वन अपॉन ए, एक्स का उल्टा होता है व्युत्क्रम वन अपॉन एक्स, और ए का व्युत्क्रम होता है वन अपॉन ए, उल्टा होता है, उल्टा होता है, जस्ट अपोजिट। छत्तीस का आंकड़ा, ठीक है, छत्तीस का आंकड़ा व्युत्क्रम रेसिप्रोकल यही होता है। रेसिप्रोकल का करना हमारा काम काज चल जाएगा व्युत्क्रम से। मतलब हमसे पूछा है कि इनका व्युत्क्रम मतलब one upon A plus one upon B का मान, यही पूछा है हमसे। हमसे यही पूछा है कि इन संख्याओं के, इन संख्याओं के व्युत्क्रम का योगफल कितना होगा, मतलब वन अपॉन ए, और हमसे वन अपॉन बी का मान पूछा है। तो हम क्या करेंगे, ये क्वेश्चन एक है और ये क्वेश्चन दो है, ये इंटू है ना बीच में, तो क्या एक क्वेश्चन एक बटे एक क्वेश्चन दो कर दें, तो क्या हम कर सकते हैं A plus B upon A B बराबर बीस बटे चालीस। अगर हम एक क्वेश्चन को एक को एक क्वेश्चन दो से भाग कर दें तो यही आएगा, ठीक है। अब हमने क्या करेंगे, पेज को जरा खाली करो, क्या हम इसे लिख सकते हैं A upon A B plus B upon A B बराबर बीस बटा चालीस। ए से ए कट जाएगा और बी से यहां बचेगा one upon B plus one upon A, और यह बचेगा एक बटे दो। तो क्या आपका one upon B plus one upon A कह लो, चाहे one upon A plus one upon B कह लो, आंसर आपका आया वन अपॉन टू। क्या आप इसके व्युत्क्रम को समझे? व्युत्क्रम का अनुपात मतलब होता है उल्टा, ए का उल्टा वन अपॉन ए और व्युत्क्रम बी का व्युत्क्रम वन अपॉन बी। तो इसका हमसे योगफल पूछा था और ये दोनों चीजें दे रखी थी, तो एक क्वेश्चन एक को एक क्वेश्चन दो से भाग करके और ये आंसर हम निकाल चुके। नेक्स्ट सवाल, अगला सवाल कह रहा है, एक संख्या ज्ञात करो जिसको 15 से गुणा करने पर वह छियानवे अधिक हो जाए। मेरी बात को ध्यान से सुनना कि वह संख्या ज्ञात करो, वह एक संख्या ज्ञात करो कि जिसको 15 से गुणा करने पर वह एक सौ छियानवे अधिक हो जाए। तो देखो, आपको ऑप्शन से करना है, मैं आपको दोनों तरीके से करा सकता हूं, लेकिन आपको अपना फोकस ऑप्शन पर रखना चाहिए, क्योंकि ऑप्शन से करोगे तो आपको पूरे ट्रेडिशनल बनाना नहीं पड़ेगा, और बनाना नहीं पड़ेगा तो आपकी कहीं गलती होने का चांस नहीं रहेंगे। उन्होंने कहा एक संख्या ज्ञात करो जिसमें 15 से गुणा करने पर एक सौ छियानवे अधिक हो जाए। अगर वह संख्या 14 है, कितनी है, तो अगर इसमें 15 से गुणा कर दी जाए तो 14 15 गुणा कितनी आ जाएगी, 210। 200, क्या ये एक सौ छियानवे अधिक हो गई? हो गई? सही है? नहीं आई? कह रहा है एक संख्या, हमें क्या पता, अरे भैया जो पूछेगा वो ऑप्शन में होगा, जो पूछेगा वो ऑप्शन में होगा। हमसे पूछा एक संख्या ज्ञात करो जिसको 15 से गुणा करने पर एक सौ छियानवे अधिक हो जाए, तो जो भी संख्या होगी वो ऑप्शन में तो होगी। ऑप्शन तो मिलेंगे या नहीं मिलेंगे? मिलेंगे तो जो संख्या होगी ऑप्शन से होगी। तो ऑप्शन से अगर तुमने संख्या कौन सी उठाई, चौदह है, तो इसमें संख्या में पंद्रह से गुणा करके कितनी हो गई, दो सौ दस। क्या संख्या मतलब चौदह एक सौ छियानवे अधिक हो गई? हाँ एक सौ छियानवे अधिक हो गई, तो सही है। अब एक बात बताओ, जब आपको ऑप्शन मिल गया तो दूसरे ऑप्शन पे जाके क्या करना चाहोगे? समय की बर्बादी करना है क्या? तो दूसरे ऑप्शन पे जाओगे क्या? पहले ऑप्शन पे आपको सॉल्यूशन मिल गया ना, चीज़ समझ में आ गई ना, जब चीज़ें समझ में आ गई तो दूसरे ऑप्शन, अगर दूसरा ऑप्शन सही होता तो 20 में 15 से गुणा करके कितना हो जाता है, 300। क्या इसको 20 और ये कितना है यहां पर 300, क्या ये एक सौ छियानवे अधिक है? ये 180 अधिक है, ये 100, अगर 180 वाला पूछा होता तो ये ऑप्शन लगाते। क्लियर हुआ? क्या आपको कुछ रटना पड़ा? अगर वैल्यू चेंज कर देगा कोई दिक्कत होगी? नहीं होगी। आगे बढ़ो। अगला जो सवाल है वो क्या कह रहा है? कह रहा है यदि एक संख्या किसी दूसरी संख्या जो 40 से, जो 40 से 4 कम है, मतलब एक संख्या निकालनी है हमको, पहली संख्या निकालनी है, पहली संख्या निकालनी है, और जो दूसरी संख्या है वो दूसरी संख्या 40 से 4 कम है। 40 से 4 कम करने का मतलब 36 है। ये तो कहा यदि एक संख्या मतलब पहली संख्या जो है वो किसी दूसरी संख्या मतलब दूसरी संख्या जो 40 से 4 कम है, 40 से 4 कम का मतलब कितनी है, 36 से 5 गुनी है। मतलब ये जो संख्या है पहली वाली, पहली वाली जो संख्या है वो दूसरी वाली संख्या से कितनी गुनी है, 5 गुनी है। दूसरी वाली संख्या तो 36 दे रखी है और 36 पंजा कितना होता है, 180, तो दूसरी संख्या वो कितनी है, 180। कोई तकलीफ तुमको बताओ, कोई तकलीफ हो रही? यही तो कहा था कि पहली संख्या पता नहीं है, लेकिन जो दूसरी संख्या है वो 40 से 4 कम है, और 40 से 4 कम क्या होता है, 36 होता है। पहली संख्या दूसरी संख्या का 5 गुना है, दूसरी संख्या तो 36 है, 5 से गुणा कर देंगे कितना हो जाएगा? कोई तकलीफ हो रही? आगे बढ़े, नेक्स्ट।
अगला जो सवाल कहा है 200 और 300 के मध्य, 200 और 300 के बीच ऐसी कितने अंक होंगे जिन्हें 13 से विभाजित किया जा सके। तो इसको करने के बहुत सारे तरीके हैं, मैं आपको समझा रहा हूं। मैं आपसे कह रहा हूं कि 1 से लेके 100 तक, 1 से लेके 100 तक ऐसे कितने नंबर होंगे जिन्हें 13 से विभाजित किया जा सके। तो आपको पता है 13 एकम 13, 13 दूनी 13 तिया, 13 चौका, 13 पंजे, 13 छक, 13 सत्ते और 13 अट्ठे 104। क्या 104 को ले सकते हैं? नहीं ले सकते। तो 1 2 3 4 5 6 7, कितनी आई? 7। और ऐसे ही हमें 200 तो लिखना होता तो 1 से लेके 200 तो लिखते, फिर 300 तो लिखना होता तो 1 से लेके, और कह देता कि 1 से लेके 1000 के बीच बताओ या 1200 के बीच लगाओ तो 1 से लेके 1200 तो संख्या लिखते रहते। क्या है बस की आपके? क्या कैलकुलेशन कर पाओगे? इतनी बड़ी प्रॉब्लम होगी नहीं होगी? तो इस प्रॉब्लम से बचने का तरीका क्या है? इस सवाल को हम डायरेक्ट कर सकते हैं, कैसे कर सकते हैं इसको समझो। अभी आपने चेक किया तो 1 से लेकर 100 तक कितनी संख्याएं थी? 7। कितनी संख्याएं थी? 7 थी। तो अगर आपको 100 तक चेक करना है तो 100 को किससे भाग कर लो? 13 से। कितने बार जाएंगे? 13 सत्ते इक्यानवे जाएंगे। अब तो बचा 9, क्या 9 में भाग जा सकता है? तो कितनी संख्या मिलेंगी? 7। मुझे पूछना है कि 1 से लेके 100 तक 11 से भाग करके कितनी संख्या मिलेंगी? 11 से भाग करके कितनी संख्याएं मिलेंगी? तो मैं 100 को भाग किससे कर दूंगा? 11 नेमा निन्यानवे। कितना बचा? क्या अब भाग जा सकता है? तो 1 से लेके 100 तक 11 से भाग करके संख्या कितनी मिलेंगी? 9। कितनी मिलेंगी? कितनी मिलेंगी? 9। ठीक है। अगर मुझे निकालना होता कि 1 से लेके 300 तक, 1 से लेके 300 तक 13 से भाग करके कितनी संख्याएं होंगी, तो 1 से लेके 300 तक 13 से भाग करना होता तो क्या मैं 1 से लेके गुणा करता हूं 300 तक? ना, मैं क्या करूंगा, मैं 300 को भाग कर दूंगा 13 से, 300 को भाग कर दूंगा 13 से, और 13 दूना 26, कितने बचे? 4, उतार लिया 0, 13 तिया उनतालीस, कितना बचा? 1। क्या अब भाग जा सकती है? तो 1 से लेके 300 तक कितनी संख्याएं हैं? 23। कितनी हैं? उन्होंने पूछा है 200 और 300 के बीच, 200 और 300 के बीच, 200 और 300 के बीच। तो अगर मैं 1 से लेके 200 के बीच तो देखना चाहूं तो कितना आएगा, इसको जरा चेक करें। अगर इसको चेक करना होगा कि 200 के बीच कितनी संख्याएं हैं तो हम क्या करेंगे कि 200 को किससे भाग करेंगे? 13 से। 13 एकम 13, कितने बचे? 7। क्या उतार लिया? 0। फिर 13 पंजे पैंसठ, कितना बचा?
क्या पांच में अब भाग जा सकती है? तो एक से लेके दो सौ तक संख्या कितनी मिली? पंद्रह। अब एक बात समझ में आई कि एक से लेके दो सौ तक कितनी संख्याएं हैं? पंद्रह। और एक से लेके तीन सौ तक कितनी संख्याएं हैं? तेईस। और हमसे पूछा है दो सौ और तीन सौ के बीच में, तो एक से लेके तीन सौ तक अगर निकालना है तो दो सौ तक की संख्याएं घटा दो, यानी कि तेईस में से पंद्रह घटाना पड़ेगा, और तेईस में से पंद्रह घटा दोगे तो संख्या कितनी मिली? तेरह की जगह चेंज करके नंबर कोई भी कह दे कि आप तरीका समझे। मेरा पर्पज सिर्फ और सिर्फ इस सवाल को कराना नहीं है, मेरा पर्पज है कि आप चीज़ें समझें कि आप यहाँ पे तेरह कह दे, सत्रह कह दे, उन्नीस कह दे, पचास कह दे, कोई दिक्कत होने वाली नहीं है। अगर आपसे कह देता कि एक से लेके चार सौ और पाँच सौ के बीच, सवाल को समझना कि चार सौ और पाँच सौ के बीच सत्रह से विभाजित होने वाली संख्याएं कितनी हैं, तो आप पाँच सौ तक चेक करते सत्रह से भाग करने वाली, और चार सौ तक चेक करते सत्रह से करने वाली, और आंसर निकाल देते। नहीं निकाल सकते थे। सवाल चेंज हो गया कि अगर वो कहता कि चार सौ से पाँच सौ के बीच ऐसी कितनी संख्याएं हैं जो सत्रह से विभाजित हो सकती हैं, तो हम क्या करते, पहले पाँच सौ किससे भाग करते, सत्रह से, फिर चार सौ किससे करते, सत्रह से, आंसर निकाल के कहानी खत्म। क्लियर हुआ? आ रहा नहीं आ रहा? आर्मी वाले हो तो आर्मी की तरह एनर्जी रखो। समझ में आ रहा नहीं आ रहा? हाँ ठीक है। दम निकल थोड़ी गई तुम्हारी अभी, बहुत दम होती है आर्मी वालों भाई। भाई मजाक थोड़ी है, तीन सौ लड़कों में दौड़ना, बीस पच्चीस लड़के पकड़ना, खतरनाक है भैया, मजाक थोड़ी है। एकदम मलाई मलाई होती है आर्मी वाली। हाँ मजाक नहीं है भाई, फिजिकल उनसे ज़्यादा खतरनाक किसी का नहीं होता है कि अब खुद सोचो तीन सौ लड़कों में दौड़ना, और लड़के कितने पकड़े जाते हैं, बीस पच्चीस नहीं पकड़े जाते हैं जीडी में। एक बार मैं भी गया था, गांव वाले ले गए थे साथ में लड़के, मैं तो दिखाई नहीं दिया कहाँ रह गया। हाँ हाँ वो पीछे से फौजी कह रहे थे भाई अंदर करो इसे अंदर करो, क्योंकि जो राउंड करते हैं ना चार चक्कर, अगर दूसरे चक्कर में तो पीछे रहेगा तो खूब से भी अंदर कर देते हैं। हाँ हाँ तो भैया हमारे हमारे बस के ना दब दबा जाएगा, खाने का हो जाएगा। एक से लेके सौ तक प्राकृतिक संख्याओं का योग कितना होगा? आपसे ये भी क्वेश्चन पूछेगा कि एक से लेके सौ तक प्राकृतिक संख्याओं का योग कितना होगा। आपसे ये भी पूछेगा कि एक से लेके, मतलब दुनिया भर के तमाम सवाल पूछेगा। तो इसके लिए मैं देखो बहुत काम करके लाया हूँ पीडीएफ पे, दिखाओ मोहित बाबू अगला क्वेश्चन। ये दो तीन फार्मूले रटने पड़ेंगे, लिखने पड़ेंगे, मजबूरी है आपकी, वरना मैं करा दूंगा, लेकिन मैं आपके लिए दिमाग की खाली प्रेशर नहीं डालना चाह रहा आपके दिमाग पे, समय आपके पास कम है इसलिए। अगर ए, इसको थोड़ा सा छोटा कर लो, ए लिखा है कि एक दो तीन चार पाँच dot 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 N, प्राकृतिक संख्या क्या होती है? मैं आपको प्राकृतिक संख्या ही बताने जा रहा हूं इस क्लास में क्या होता है। प्राकृतिक संख्या क्या होती हैं? जो एक से शुरू होकर डॉट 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 अंतोगत्ता चलती रहे। अंतोगत्ता का मतलब इनफाइनाइट तो चलती रहे। शुरुआत कहाँ से हो? एक से, एक दो तीन चार पाँच छः dot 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 N तक चलती रहे। तो इन संख्याओं का तो प्रथम एन प्राकृतिक संख्याओं का योग निकालना है, प्रथम एन प्राकृतिक संख्याओं का योग निकालना है, तो इसका एक छोटा सा प्यारा सा फार्मूला होता है N N plus one upon two.
प्रथम एन प्राकृतिक संख्याओं का योग, प्रथम एन प्राकृतिक संख्याओं का योग निकालने का छोटा सा फार्मूला लिख लो, नोट्स बना लो, प्रॉब्लम हो जाएगी भैया, आपको भटकना नहीं पड़ेगा। लिख लो एक बार कि जो छोटी छोटी बातें बता रहा हूँ, पीडीएफ मिल जाएगी आपको। इस, इसी क्लास के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगा, काय का, टेलीग्राम का। उस टेलीग्राम पर जब क्लिक करोगे तो ये पीडीएफ आपको वहीं मिल जाएगी। चुपचाप उठाओ, अपना सॉल्व करो। समझ में आ रहा नहीं आ रहा है? तो प्रथम एन प्राकृतिक संख्याओं का योग पूछा है, तो प्रथम एन प्राकृतिक संख्याओं का योग का फार्मूला क्या होता है? N, n plus one upon two. अब ये सवाल है जो आपका सवाल लिखा था वही सवाल लिखा है कि एक दो तीन चार पांच छह डॉट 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 सौ तक, कहां तक? सौ तक। तो प्रथम इनका योग क्या होगा भैया? अब जो संख्या कहां तक गई है? सौ, तो एन बराबर कितना है? सौ। तो इसी फार्मूले में फिट कर दें का, तो एन की जगह कितना रखेंगे? सौ इंटू सौ प्लस एक मतलब एक सौ एक बटा दो, दो से काटेंगे कितना आएगा? पचास, और पचास गुणा एक सौ एक, इन दोनों की गुणा कर देंगे तो फिफ्टी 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 फिफ्टी। क्या आपका सवाल खत्म हुआ? मैं चाहता तो आपको इसी सवाल को करा के खत्म कर सकता था, लेकिन मान लो अगर आ जाए प्रथम एन प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों का योग, थोड़ा सा पेज खाली करेंगे मोहित बाबू। अगर आ जाता कि प्रथम एन प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों का योग, तो प्रथम एन प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों, प्राकृतिक संख्या क्या होती है? जो एक से शुरू होके चलती रहे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ डॉट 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 अंतोगत्ता। तो प्राकृतिक, तो प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों का मतलब एक का स्क्वायर प्लस दो का स्क्वायर प्लस तीन का स्क्वायर प्लस चार का square plus dot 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 पाँच सौ निन्यानवे का स्क्वायर। ये भी सवाल पूछ सकता है आपसे, ये पूछ सकता है प्रथम एन प्राकृतिक संख्याओं के घनों का योग, घन मतलब क्यूब, हमारा काम तो घन से चल जाएगा ना, सीबीएसई बोर्ड वाले देखें क्यूब, हम लोग क्या समझते हैं घन, हथौड़ा वाला नहीं, दूसरा वाला घन है। एक की पावर, ठीक है, और दो की पावर तीन प्लस तीन की पावर तीन प्लस चार की पावर तीन प्लस डॉट डॉट डॉट, मान लो ऐसे पाँच सौ उनचास की पावर तीन, ऐसे। तो इसके भी दो फार्मूले होते हैं, उनको लगे हाथों लिख लो, ठीक है। मोहित बाबू क्वेश्चन फार्मूले दिखा दो, कहाँ गए? आ जाओ, अगला, इसको भी छापो जरा। प्रथम एन प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों का योग लिखो। प्रथम एन प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों का योग होता है एन, एन प्लस वन और two n plus one upon six. प्रथम एन प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों का योग का फार्मूला क्या होता है? N, n plus one, two n plus one upon six. समझ में आया नहीं आया? अरे जो बट्टे को निशान है, समझ में आया नहीं आया? ठीक है। अगर ये कब होता? प्रथम एन प्राकृतिक संख्याओं के वर्ग, लिख लो, लिख ध्यान से, समझ में आ रहा है? हीरो मत बनो ज्यादा। नेक्स्ट, अगर आ जाता प्रथम एन प्राकृतिक संख्याओं के घनों का योग, प्रथम एन प्राकृतिक संख्याओं के, तो घनों का योग निकालने के लिए कुछ नहीं करना है, जो आपने वर्गों का योग निकाला था ना उसी का स्क्वायर कर दो। प्रथम एन प्राकृतिक संख्याओं का योग क्या निकाला था आपने? प्रथम एन प्राकृतिक संख्याओं का योग का फार्मूला था N N plus one upon two. प्रथम एन प्राकृतिक संख्याओं का योग का फार्मूला था N N plus one upon two. और अगर आपको घनों का योग चाहिए तो कुछ नहीं करना, इस पे स्क्वायर चढ़ा दो, आपका काम हो जाएगा। तसल्ली मिली, लिख लिया, आगे बढ़े, बढ़ जाओ। स्क्रीनशॉट लेके मत रखियो खाली, समझ में आया? स्क्रीनशॉट लेके रखोगे प्रॉब्लम होगी, लिख लो तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। अगला जो सवाल है, उन्होंने ये कहा है कि अट्ठारह कितना है, एक लाख अस्सी हजार छः सौ पच्चीस का वर्गमूल ज्ञात करो। देखो मैं वर्गमूल निकालने की आपको जब डिस्कस जाओगे ना क्लास में हमारे चैनल पे, तो आपको वर्गमूल निकालने की तमाम तरीके हैं, लेकिन वो तरीके आप मत सीखो, देख लेना, लेकिन आप सीखना मत। पता है क्यों? क्योंकि वो सीखने के लिए दिमाग लगाना पड़ेगा ज़्यादा, और हमें पेपर है हमारे नज़दीक, तो हमारा अभी फोकस होना चाहिए अपने पेपर निकालने पे, ना कि दुनिया भर की नॉलेज गेन करने में, ठीक है। तो हमारा काम इसको वर्गमूल निकालने का तरीका क्या होता है वो सीख लो। वर्गमूल निकालने का तरीका क्या होता है, जैसे मैंने कहा कि मैंने लिख दिया तुम्हारा एक हज़ार या तुम्हारा मैंने कर दिया बारह सौ छियानवे, क्या लिख दिया बारह सौ छियानवे, किसका होता है? छत्तीस का। किसका होता है? छत्तीस। तो मैं वर्गमूल निकालना सीखूं जरा, वर्गमूल निकालना सीखूं कि वर्गमूल कैसे निकाला जाएगा। तो वर्गमूल निकालने के लिए ऐसे करते हैं और ऐसे करते हैं, समझ में आया? बारह सौ छियानवे निकालने के लिए यहाँ पर एक ऐसे कर देते हैं। फिर क्या करते हैं, आपको वर्गमूल निकालना है तो मतलब पीछे से दो दो के जोड़े बनाओ, पीछे से दो दो के, और घनमूल निकालना होता है तो पीछे से तीन तीन के जोड़े बनाओ। वर्गमूल में पावर दो होती है ना, पावर दो होती है इसलिए दो दो के जोड़े, घनमूल में पावर तीन होती है ना इसलिए तीन तीन के जोड़े। तो कर लिया। अब देखो कि बारह, यहां पर एक नंबर ऐसा लिखना है कि जिस जो भी नंबर लिखेंगे उसकी गुणा यहीं से होगी। जैसे मैंने यहां पर लिख लिया दो, तो यहां पर भी कितना लिखना पड़ेगा, तो दो दूनी चार हो जाएगा, लेकिन यहां पर बारह से छोटा होना चाहिए, तो क्या लिखो यहां पर तीन, क्या लिखो यहां पर तीन। अगर तुमने तीन यहां लिखा और तीन यहां लिखा, इन दोनों क्या हो जाएगी गुणा, तीन तिया नौ, और जिसको यहां पे गया है भाग उसी को यहां पर जोड़ना होता है, तो तीन और तीन छह, और बारह में से नौ निकाले तीन, बचा क्या छियानवे, बचा क्या, अरे कहा बचा छियानवे। अब तुम्हें फिर से भाग देनी है, अब तुम्हें एक ऐसे नंबर से भाग देनी है, अगर तुमने यहां लिखा दो तो यहां पर भी कितना करना पड़ेगा, तो दो दूनी चार चौसठ बासठ दूनी एक सौ चौबीस हो जाएगा, इस नंबर छोटा रह जाएगा, तो आपको गुणा करनी पड़ेगी, ठीक है। तो यहां पर मान लो अगर तुमने कर दिया चार, कितना कर दिया, तो चार से यहां भी गुणा करनी पड़ेगी। अब इन दोनों की तो गुणा होनी है, तो चार चौक सोलह के छह हासिल लगा एक, चार छंग चौबीस और एक पच्चीस, देखो ये भी छोटा रह गया। मैं सिखा रहा हूं आपको, इसीलिए मैं नंबर दोबारा दोबारा चेंज कर रहा हूं, ठीक है। अगर तुमने पांच ले लिया, कितना ले लिया, अगर तुमने यहां पर पांच ले लिया तो यहां पर भी कितना लेना पड़ेगा, तो इन दोनों की गुणा करनी पड़ेगी। पचम पच्चीस के पांच हाथ से लगे दो, पांच छक्का तीस और दो बत्तीस, तब भी प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी, तब भी प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी, क्योंकि तीन सौ छियानवे तो भी काफी बड़ा है ना। तो यहां पर क्या ले लो हम, छह, कितना ले लो? अगर तुमने यहां छह ले लिया तो यहां पे कितना लेना पड़ेगा? अब इन दोनों की तो मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी। छह छंग छत्तीस, छत्तीस के छह हाथ से लगे तीन, छह छंग छत्तीस और तीन उनतालीस, ठीक है। क्या यहाँ कट गए? लेकिन यहाँ पर भी छह जोड़ते हैं तो ये आगे, अगर आगे संख्या बचती तब करते ना हम, अब आगे संख्या बची नहीं, आपका कट गया, तो किसका स्क्वायर है ये? छत्तीस का। किसका स्क्वायर है? छत्तीस का। और देखो, और देखो, अगर हमें पहले सीख लें हम, बाद में कर लेंगे, ठीक है। अगर हमें करना होता एक हजार चौबीस, जो किसका स्क्वायर होता है? बत्तीस का। किसका स्क्वायर होता है? बत्तीस का। चलो चेक करते हैं। अब पीछे से दो दो के जोड़े बनाए, बना लिए। अब तुम्हें दस में भाग देना है तो तीन तिया करना पड़ेगा, तो तीन यहां लिखा और तीन ही यहां लिखा, तीन तिया नौ, तो प्लस का तीन करना पड़ेगा, तीन और तीन छह, और दस में से नौ निकाले, पूरा जोड़ा उतरेगा, जोड़ा। समझ में आया? लोग कहते हैं ना ऊपर से जोड़े बन के आते हैं, गलत कहते हैं, अरे नीचे ही बनते हैं, है नहीं है? अरे ऊपर वाले को ऊपर वाले को कहते फ्री समझे हो, तुम्हारा जोड़ा बनाते रहे, तुमको बना दिए कम है, हैं? तुमको बना दिए कम है, ऊपर वाला कहते फ्री है, बोला हमारा जोड़ा गलत बना दिया। भाई ऊपर वाले ने हमको बना दिया, शुक्र अदा करो, शुक्रिया अदा करो, समझ में आया? तुम्हारा जोड़ा बनाने के लिए ऊपर वाला फ्री नहीं बैठा है, समझ में आया? उसको भी बहुत काम है, यहाँ खुद के काम नहीं समेट रहे, ऊपर वाले के पास पूरी दुनिया का काम समेटनी है। किसी को कोई प्रॉब्लम हो जाए, भगवान ये कर दो, भगवान ये कर दो, ऐसा हो जाए वैसा हो जाए, तो सबकी सुनते रहे। हाँ तो भैया ये बचा। अब मेरी बात को समझ में आई, अगर मैंने यहाँ एक किया तो यहाँ भी एक करना पड़ेगा, और इकसठ एकम इकसठ तो नंबर छोटा रह गया, तो मुझे नंबर बड़ा करना पड़ेगा, तो ये क्या करना पड़ेगा तुम्हें? दो, और यहाँ पर भी कितना करना पड़ेगा? अब इन दोनों की तो गुणा होगी, तो दो दूनी और दो छांग क्या कट गए, क्या कुछ बचा? नहीं बचा, तो किसका स्क्वायर है? क्या का स्क्वायर है? एक और करेंगे, उसके बाद हम अपने क्वेश्चन पे आएंगे। समझ में आ रहा है? हम पहले तरीके सीखेंगे, सिर्फ और सिर्फ एक क्वेश्चन को करके आगे बढ़ना हमारा उद्देश्य नहीं है। उद्देश्य है कि आपको वर्गमूल निकालना किसी भी नंबर का आ जाए आप निकाल पाएं। फिलहाल मैं तरीके जो मैं तरीके कराता हूं वो आपको आंसर डायरेक्ट दिख जाता, लेकिन मैं उससे कराऊंगा नहीं। लिख देता चालीस छियानवे, किसका लिख देता? चालीस छियानवे, ऐसे मारा दो दो के जोड़े। अब चालीस है ना, तो चालीस में क्या कर दूं? छह, क्यों छह यहां तो छह, अब छह छांग छत्तीस, और जो इससे भाग करते हैं वही प्लस करते हैं यहाँ पे, तो छह छह बारह हो जाएगा, चालीस में छत्तीस गए चार, और यहाँ पर क्या बचेगा? छियानवे। अब बताओ अगर तुमने यहाँ पर एक कर दिया तो यहाँ पर भी एक, और इनकी गुणा करेंगे तो बहुत छोटा नहीं रह गया, बड़ा करते हैं। कितना कर दो? दो। कितना कर दो? तो दो कर दिया तो यहाँ पर भी कितना हो जाएगा? दो। अब एक सौ बाईस दूनी तब भी छोटा रह जाएगा, तो कितना कर लो?
तीन करो, अगर यहां पर भी तीन किया तो तीन तिया नौ, तीन दूनी छह, ये भी छोटा रह गया। आप एक बार में आ पाओगे, लेकिन अभी सीखो। अब हमने क्या कर दिया यहां पर चार, कितना कर दिया चार, तो यहां पर भी चार, चार चौक सोलह के छह, हासिल लगा एक, चार दूनी आठ और एक नौ, चार एकम चार, का कट गए तो काय को स्क्वायर है चौसठ, मतलब जाको वर्गमूल का आओ चौसठ। कोई दिक्कत, कोई आपत्ति, कोई विपत्ति? अब बताओ कर लोगे नहीं कर लोगे? लेकिन जोड़े कितने कितने के, दो दो के। क्यों? क्योंकि वर्ग वर्गमूल में पावर एक बटा दो थी ना पावर, अरे वर्गमूल में दो होते, वर्ग का मतलब दो, घन का मतलब तीन, समझ जाओ। चलो देखिए नंबर लिखा है अठारह जीरो छः दो पाँच, अठारह जीरो छः दो पाँच, ये नंबर लिखा है। ऐसे किया और ऐसे किया, जाको वर्गमूल, तो पीछे से दो दो के जोड़े, एक का एक का अठारह, यही मिला। तो क्या करना पड़ेगा, सोलह अठारह है तो चार चौक, तो चार यहां और चार यहां, चार चौक मल्टीप्लाई करके सोलह आ गया। ले भैया अठारह में से सोलह गए दो, का जीरो उतरेगा कि दो जीरो छह दोनों, जीरो छह दोनों और जीरो छह उतर गए, चार से बाकी तो ऐसे कर करना पड़ेगा, चार और चार आठ, यही नंबर है। अब बताओ अगर तुमने एक किया तो इक्यासी एकम इक्यासी, दो करना पड़ेगा कम से कम, क्या करना पड़ेगा? अगर तुमने दो किया तो दो यहाँ पे है, तब भी देखो नंबर कितना हो जाएगा, देखो तो इसकी गुणा करेंगे दो से दो दूनी चार, दो अट्ठे सोलह, ये करना पड़ेगा, कम से कम यही करना पड़ेगा। ठीक है, यहाँ तो प्लस का दो करना पड़ेगा, छह में से चार गए, दस में छह गए और यहाँ बचा एक, ये बचा क्या बचा, यह तो जीरो, क्या अरे ये तो चला गया ना, जीरो बचा। अब क्या उतरेगा ऊपर से पच्चीस, क्या उतरेगा? अब बयासी दो कितने हो गए चौरासी, बयासी दो कितने हो गए? अब सोचो भैया का नंबर लिखोगे यहाँ पे, लगभग आठ पंजे जा रहा है, कितना जा रहा है आठ पंजे चालीस, यहां से देखो आठ पंजे चालीस, लगभग पांच बार जा रहा है, लगभग कितने बार, तो पांच यहां और पांच यहां, पचाम पच्चीस के हासिल लगे, पांच चौक बीस और दो बाईस के हासिल लगे दो, पांच अट्ठे चालीस दो का ये नपैद हो गए। तो भैया काय को स्क्वायर है, का वर्गमूल लेना आया या ना आया, समझ में आ रहा है? अरे वर्गमूल लेना क्लियर हुआ नहीं हुआ? अगर वर्गमूल लेना क्लियर हुआ तो आगे बढ़ने का कष्ट करें। अब तो क्लियर हो गया वर्गमूल लेना या नहीं आया है? अगर वर्गमूल लेना क्लियर ना हुआ हो, अब भी अगर प्रॉब्लम हो रही हो तो आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगा जिसका नाम होगा डाउट ग्रुप, उस पर क्या क्लिक करेंगे व्हाट्सएप पे पहुंच जाएंगे, कोई भी क्वेश्चन हो उस पर बस फोटो खींच के डाल देना और आपको बेहतरीन वाला सॉल्यूशन मिल जाएगा। समझ में आया? ठीक है, सारी सुविधाएं हैं आपको।
चलो अगला जो क्वेश्चन है वो क्या कह रहा है, अरे ले भाई 512, लेकिन पावर कितनी है 3, यानी कि इसका घनमूल निकालना है। क्या निकालना है? घनमूल। और मैं आपको बात बताऊं कि आप क्या करना, 1 से लेके 12 तक के क्यूब याद कर लेना, 1 से लेके 12 तक के क्यूब याद कर लेना और 1 से लेके 24 तक के स्क्वायर याद कर लेना। स्क्वायर की वीडियो देख लेना जरूर जाके, आपको प्लेलिस्ट में स्क्वायर की वीडियो होगी, स्क्वायर निकालना जरूर सीख लेना, ठीक है, आपके काम में आएगा। तो आपको 1 से लेके 24 तक के क्या याद होने चाहिए? स्क्वायर, और 1 से लेके 12 तक के क्या याद होने चाहिए? क्यूब। अगर ये याद होता तो इस पर समय वेस्ट नहीं करेंगे, 8 की पावर 3 होता है, क्या का होता है? 8 का। सही, आगे बढ़ो, इतने छोटे क्वेश्चन के लिए इतना ज़्यादा समय बर्बाद नहीं करेंगे, है ना। ये नंबर है, और जो छोटी छोटी बातें जो हम समझा रहे हैं उनको एक कॉपी बना लो और लिखते रहो, बढ़िया रहेगा, अच्छा रहेगा आपके लिए। ये नंबर है इक्यावन की पावर 2 और उनचास की पावर 2। नंबर है इक्यावन की पावर 2 माइनस उनचास की पावर 2 का मान ज्ञात कीजिए। क्या आपको A square minus B square याद है? A square minus B square क्या होता है? ए प्लस बी और ए माइनस बी, यही तो होता है। तो इसका भी मतलब इक्यावन प्लस उनचास इंटू इक्यावन माइनस उनचास, इक्यावन उनचास सौ, इक्यावन में से दो गए तो दो, और ये हो गए दो सौ, आंसर दो सौ। कोई दिक्कत? Next, A square minus B square ध्यान रखो, A square minus B square क्या होता है? A plus B into A minus B, और उसी का यूज करके आपका आंसर आ गया। नेक्स्ट, अगला जो सवाल है वो ये कह रहा है कि छत्तीस छियानवे चौंसठ, छत्तीस छियानवे चौंसठ का वर्गमूल, जिस तरीके से मैं कराता हूं उसका आंसर कोई बताएगा? आंसर बोलो, जिस तरीके से मैं कराता हूं क्लास में। 608, सब सब दिख रहा है। चौंसठ का मतलब ये नंबर छत्तीस सौ से ऊपर, लेकिन अभी नहीं, हम लोग यहां पर अग्निवीर वाले कतई नहीं, हम अपना दूसरा कॉन्सेप्ट लगाएंगे, वही वाला जो अभी सीखा था। नंबर है छत्तीस छियानवे चौंसठ, छत्तीस छियानवे चौंसठ का वर्गमूल, यही है, दो दो के जोड़ा, क्या मिला छत्तीस, तो छह यहां और छह यहां, तभी तो छह छह गुणा करके आएगा छत्तीस। यहां तो डबल जीरो बचा, तो ऊपर से पूरा जोड़ा उतरेगा, कितना रहेगा छियानवे, तो यहां पर छह, छह और छह बारह। अब बताओ, अगर मैंने एक बार दिया और एक यहां किया तो एक सौ इक्कीस हो जाएगा, भैया वैल्यू बड़ी ना हो गई, वैल्यू बड़ी ना हो गई। तो आपको क्या करते हैं, जब एक बार नहीं जा रहा है तो जहां पे जीरो बढ़ा के तब दूसरा वाला उतार लेंगे का चौंसठ, क्या उतार लेंगे चौंसठ। अब देखो लगभग बारह अट्ठे छियानवे, आठ बार जा रहा है, बारह अट्ठे लगभग आठ बार जा रहा है, आठ यहां लिखा और आठ यहां लिखा, अट्ठू अट्ठू चौंसठ के चार हासिल लगे छः, आठ दूनी सोलह और क्या हुआ अट्ठू अट्ठू चौंसठ, चौंसठ के चार हासिल लगे छः, आठ दूनी सोलह, अरे कहाँ गया, क्या कर दिया, अट्ठो अट्ठो चौंसठ के चार हो गए, हासिल लगे, नंबर से उतारा है, सही उतारा है। अट्ठो अट्ठो चौंसठ के चार हासिल लगे छः, आठ दूनी सोलह और छः बाईस हो रहे हैं, जी का हो गया छत्तीस छियानवे चौंसठ छः सौ आठ छः और छः बारह, ठीक,
अरे जीरो बीच में नहीं एक दो तीन बारह वन टू जीरो।
ये वाला जीरो, तभी तो कहें गलती कहाँ हो गई, ठीक है। अब अगर तुमने आठ एक जीरो यहाँ होता है तभी तो जीरो यहाँ उतरेगा, अगर आठ यहाँ पे तो आठ यहाँ पे ऐसे आएगा। अब देखो अट्ठो अट्ठो चौंसठ के हासिल लगे छः, आठ की जीरो से तो जीरो, आठ की जीरो से तो जीरो, और जीरो में छः जोड़ा तो छः, और आठ दूनी सोलह के छः हासिल लगा एक, आठ एक आठ और एक नौ का कंप्लीट कट गया, तो ये काय का स्क्वायर है छः सौ आठ का। समझ में आया? तो आपने दस क्वेश्चन खत्म किए। हम ज़्यादा लंबी क्लास नहीं करेंगे। अब ये पहली क्लास थी और इसमें क्या था, सबको समझाना था, सबको समझाना था, इसलिए क्लास थोड़ी लंबी हो गई, ठीक है। बाकी क्लास आपको दस या पंद्रह मिनट की मिलेगी, दस या बारह मिनट, बस दस या बारह मिनट क्लास मिलेगी और दस या बारह मिनट में आपके दस दस क्वेश्चन खत्म हो जाएंगे, आपको भी तकलीफ नहीं होगी और आप आराम से पढ़ते रहना, ठीक है। मिलते हैं किसी नेक्स्ट क्लास में। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और पढ़ाई करने में व्यस्त। नेक्स्ट नहीं, अभी मिलते हैं, ठीक है।